नमस्कार, सलाम। NewsClick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। हम आज बात करेंगे चुनाव पर। हमारे साथ हैं दो खास मेहमान, वरिष्ठ पत्रकार Bhasha Singh और तारिक़ अनवर। आप दोनों ही ज़मीन पर चुनाव कवर कर रहे हैं, लगातार हम तक आप तक ग्राउंड रिपोर्ट पहुंचा रहे हैं। सबसे पहले बात हम शुरू करेंगे भाषा से। भाषा, आप लगातार राज्य दर राज्य घूम रही हैं, देख रही हैं, तो सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताइए कि आप इन चुनाव में किन किन राज्यों में अभी तक गई हैं।
देखिए, तकरीबन आठ नौ राज्य अभी जहाँ जा चुकी हूँ मैं, कई जगहों पे दो दो बार गई हूँ, जिसमें कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात और एक हिस्सा तमिलनाडु, अगर चेन्नई में एक बार वहाँ गई। तो यहाँ पर जाकर देखा सुना, लोगों से मिले, आम लोगों से लेकर, मतलब मेरा मेरी मुलाकात का मकसद यहाँ पे नेताओं से मिलना नहीं था। मेरी मुलाकात का यहाँ मकसद था आम लोगों से मिलने का, जिसमें कई बार तो सिर्फ सड़क के किनारे जो लोग हैं उनसे मुलाकात करने का, कई बार जो लोग गांव में हैं उनसे मुलाकात करने का, लेकिन ऐसे लोग जो मुझे नहीं जानते, जिन्हें मैं नहीं जानती, प्राथमिकता उन लोगों से मुलाकात की थी। और कुछ ऐसे लोग जो सोशल सेक्टर में सक्रिय हैं या आवाज़ें उठाते हैं, कुछ लोग वैसे लोग रहे जिनसे मुलाकात की।
इसी सवाल को आपसे मैं पूछूं कि आप कितने राज्यों में गए और वहाँ किन लोगों से मिले?
आ, मैंने फर्स्ट फेज़ में वेस्टर्न यूपी के आ, कई डिस्ट्रिक्ट्स कवर किए और फिर उसके बाद आ, मैं राजस्थान गया। राजस्थान का जो पहला फेज़ में, राजस्थान के जो पहले फेज़ में इलेक्शन होना है उसके साउदर्न राजस्थान का पूरा बेल्ट का दौरा किया मैंने। उसमें टोंक से स्टार्ट करके और अजमेर तक गया मैं। बीच में कई डिस्ट्रिक्ट्स आए, भीलवाड़ा है, चित्तौड़गढ़ है, उदयपुर है, डूंगरपुर बांसवाड़ा है, राजसमंद है, कई डिस्ट्रिक्ट्स से विजिट करके मैं अभी आया हूँ।
आ, तो भाषा, चुनाव बीच मध्यांतर है, उसका तीसरा चरण अब आ गया है।
जी।
आ, जो चुनावी फ़ज़ा है उसमें लगातार राष्ट्रवाद, हिंदू मुस्लिम, बली, बजरंग बली, अली, ये सब मुद्दे चल रहे हैं। ग्राउंड पर क्या चल रहा है दरअसल, उसकी हकीकत क्या है?
देखिए, बड़े बड़ी मज़ेदार बात है कि पूरा चुनाव इस समय हिंदुत्व के एजेंडे पे भाजपा मजबूरी में ले आई है और जो जितने लोग नीचे मिले, जो भाजपा समर्थक भी हैं, उनके पास भी बहुत ज़्यादा तर्क देने के लिए, मोदी सरकार के पक्ष में तर्क देने के लिए कुछ नहीं मिला। उन्होंने कहा राष्ट्रहित में वोट करना है इसलिए भाजपा को लाना है या इसलिए मोदी को लाना है, या मोदी ने बहुत कुछ किया है, देश के लिए बहुत कुछ किया है।
जी।
लेकिन जैसे ही दूसरा आप सवाल उनसे पूछिए, जैसे ही आप रोजगार के बारे में पूछिए, जैसे बागपत में गई, शामली में गई, वहां जब किसानों से पूछा, खैर किसानों का तो गुस्सा वहां बहुत मुखर था, उन्होंने सबसे पहले कहा कि किसानों के लिए कुछ नहीं किया, गरीब के लिए नहीं किया, अमीरों की पार्टी है।
जी जी।
मैं यहाँ ये जोर देके कहना चाहूंगी कि जो लोग भाजपा समर्थक भी अपने को बताना चाह रहे हैं कैमरे पर, उनके पास भी बाकी मुद्दों पर कोई जवाब नहीं है, कुछ नहीं नहीं, और खुद भी कहेंगे नहीं किसानों के लिए नहीं कर पाए, रोजगार के लिए कुछ करना चाहिए था।
बताने के लिए कुछ नहीं है खास।
पूरे उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा सवाल वहां पर गाय है, सबसे बड़ा सवाल वहां जानवर है, जिसको योगी आदित्यनाथ ने आने के बाद जिस तरह से रोक लगाई है जानवरों के कटने पर और उससे जो समस्या खड़े, और वो वो इतना बड़ा मुद्दा है कि भाजपा का जो कार्यकर्ता है वो भी कहता है कि योगी को यह नहीं करना चाहिए था, मोदी को इस पे कुछ हस्तक्षेप करना चाहिए था।
मतलब गाय से जो परेशानी किसान को हुई वो एक मुद्दा है।
नौकरी की जैसे ही बात करिए लोग कहेंगे हाँ इसमें तो हम विफल रहे, पकौड़े की जैसे आप बात कहिए उसमें लोग कहेंगे कि हम तो विफल रहे। जनता बहुत हद तक पॉलिटिकल पार्टी से आगे जाकर जवाब खुद दे रही है। ये मुझे एक बहुत सकारात्मक चीज लगी कि एक तरफ तो जहां वो कहेंगे नहीं हमने ठोक के गिरा दिया, फिर दूसरे धीमे से वो बोलेंगे कि लेकिन इसका प्रमाण दे देना चाहिए था, हमारे यहाँ तो इतने लाशें दिखाई दी, वहां की लाशें उन्होंने खुद, जो खुद कह रहा है कि मोदी की लहर है, वो खुद ये बात को दोबारा सेकेंड राउंड में कहेगा।
जी।
तो ये जो पॉलिटिकल कन्वर्सेशन होना चाहिए था, राजनीतिक पार्टियों को जहां उतरना चाहिए था इन चीजों को बताने में, वो बताने में वो काफी नाकाम रही है। लेकिन जनता काफी हद तक,
मतलब विपक्ष जो ग्राउंड के मुद्दे हैं, जो जनता के मुद्दे हैं, उन्हें बताने में नाकाम रहा।
हाँ, मतलब उसको उस तरह से सीधे सीधे मजबूती से ये कहना, जैसे पुलवामा पे अगर सवाल गुजरात का एक नौजवान उठा रहा है, अगर बागपत का एक नौजवान उठा रहा है, बिहार में बक्सर का एक नौजवान उठा रहा है, कश्मीर में तो लोग उठा ही रहे हैं, लेकिन इन सारी जितनी तीखे सवाल उठा रहे हैं उतने तीखे स्वर आपको विपक्ष के दलों के नेताओं के नहीं दिखाई देते।
जी।
वो बहुत सॉफ्ट है। वहां कहीं एक डर है कि कहीं हमें एंटी नेशनल ना कह दिया जाए, कहीं हमें प्रो पाकिस्तान ना कह दिया जाए, ये खौफ विपक्ष के दलों में है। लेकिन जनता के अंदर जो सवाल है, जनता जिस तरह से सवाल रख रही है, उसमें उसे कोई भ्रम नहीं है। किसान को कोई भ्रम नहीं है आज की तारीख में कि सरकार ने किसानों के लिए कुछ नहीं किया। तो ये जो चीजें हैं ये बहुत दिलचस्प हैं अपने आप में। इनका राजनीतिक प्रतिफलन कैसे होगा, कैसे ये ट्रांसलेट होंगे वोट में, कैसे हो चुके हैं वोट में, ये अलग बात है। लेकिन एक बात साफ दिख रही है कि BJP में बौखलाहट है। जिस तरह से इन्होंने पूरा का पूरा प्रज्ञा ठाकुर को उतार के नीचे ले गए हैं, जिस तरह से लगातार न्यूक्लियर बम तक की बात कर रहे हैं, तो वो मुझे लग रहा है कि ये जनता भी समझ रही है।
आपका अनुभव, आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है, ग्राउंड पर क्या है?
हाँ, एक एक्सटेंट तक, हाँ, एक एक्सटेंट तक मैं भाषा से एग्री करता हूँ कि जो वेस्टर्न यूपी का बेल्ट है ये एग्रीगेरियन बेल्ट है, यहाँ पे शुगर केन की खेती होती है, कैश क्रॉप है। तो हमने भी जब बात किया यहाँ पे मुजफ्फरनगर और और कई डिस्ट्रिक्ट्स में, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बागपत, शामली, कैराना, इन सारे एरियाज़ में जब हमने किसानों से बात किया तो एक जो खुल के एक चीज़ सामने आई वो ये थी कि चूँकि उनकी सारी इकोनॉमी डिपेंडेंट है शुगर केन पे, आपको अगर याद होगा बड़े बड़े होर्डिंग लगाई गई थी यूपी इलेक्शन से पहले और उसमें ये वादा किया गया था शुगर केन फार्मर्स से कि आपका पेमेंट हर टेन डेज पे हो जाएगा, दस दिन के अंदर पेमेंट होगा।
जी।
लेकिन जब मैंने बात किया वहाँ से तो वो ये बता रहे हैं कि नवंबर से लेके अब तक मार्च आ, मार्च का टाइम था जब हम जा रहे वहाँ पे लोगों से मिल रहे थे, उस वक्त तक पेमेंट बैकलॉग था। उनके सामने चैलेंज ये था कि अगली फसल लगाना है उनको जो अब शुरू हो गई है, तो अब अगली फसल लगाएं कैसे, पिछला का तो पैसा नहीं आया है, अब उनको सारे खर्च करने हैं, खेत को तैयार करना है, उसमें खाद डालना है, सबके लिए पैसा चाहिए।
जी। जी।
और पिछला जो उनका बैकलॉग है, पिछला जो इन्वेस्टमेंट है उनका, वो कहीं ना कहीं उन्होंने उधार लिया हुआ है इस तरह से, तो उनके लिए एक बड़ी परेशानी थी, इस, इसका गुस्सा उनके अंदर दिख रहा था। दूसरी जो एक और चीज़ थी ऑफ कोर्स जो हर जगह देखने को मिलता है, इन सब के बावजूद जो कास्ट पॉलिटिक्स है उसका डोमिनेंस दिखा। दो बड़े चेहरे मुजफ्फरनगर में आमने सामने थे, चौधरी अजीत सिंह थे और बालियान, तो संजीव बालियान मिनिस्टर भी रहे हैं।
बालियान।
संजीव बालियान एक एग्रेसिव लीडर, भाजपा का एक बहुत दमदार फेज था। दूसरी तरफ एक सेंसिबल आदमी और जिसने पॉलिटिक्स को एक लंबे टाइम तक देखा है, वो थे। जब इन इन दोनों के बीच हमने बात किया तो फिफ्टी फर्स्ट फिफ्टी ओपिनियन डिवाइडेड था। और वो लोग जो यंग हैं, अपने यूथ में हैं, जिन जिनको हिंदुत्व का एजेंडा बड़ा फैसिनेटिंग लगता है, ये मार दो वो काट दो मुसलमानों को भेज दो, वो तो ऑफ कोर्स संजीव बालियान के साथ दिखे। लेकिन वो एक बड़ा तबका जो किसानों का था, जो बूढ़े लोग हैं, जो लोग एक जनरेशन पहले के हैं, दो जनरेशन पहले के हैं, वो इनके फेवर में दिखे। डोमिनेंस,
यही वजह रही कि इस बार संजीव बालियान शिकायत करते नजर आए कि चुनाव में धांधली हो रही है और जी जी।
हाँ एग्जैक्टली, मृगांका सिंह का टिकट कटना, गुजर पॉपुलेशन का अलग होना, ये जो गठबंधन है वहाँ पे उसका बहुत फॉर्मेडेबल अलायंस आप कह सकते हैं इसको, इसकी मैथमेटिक्स बहुत सपोर्टिव थी, Congress ने वहाँ से टिकट नहीं दिया, ये सारी चीज़ें हैं।
कैराना में हम्म।
एक और जो बड़ी चीज़ है जिसको हम BJP का एक अचीवमेंट कहेंगे यहाँ पे, अगर उसको हम पॉजिटिवली लें, 2014 के इलेक्शन में नरेंद्र मोदी ने अपने हर वादे की मार्केटिंग बहुत अच्छे से की थी। 15 लाख आएंगे एक स्टेटमेंट दिया था और उसकी मार्केटिंग की, हर तीसरे आदमी की जबान पे 15 लाख था, अच्छे दिन थे।
बिल्कुल, अच्छे दिन और पंद्रह लाख। हम्म।
लेकिन आज वो सारा विकास, वो 15 लाख, वो अचीवमेंट अब कहीं नहीं है BJP के उसमें।
जी। वही मैं कह रहा हूँ कि जो मुद्दे थे 2014 में और जो ग्राउंड पर जो इस समय जनता की परेशानियां हैं, वो सब मुद्दे अब इस समय चुनाव के मुद्दे नहीं बनाने की कोशिश की जा रही है।
हाँ, यहाँ पे मैं
तो यूपी की बात हुई, जैसे तारिक ने कहा और आपने भी, यूपी बिहार लगभग एक सा आप सब देख रहे हैं। जो गुजरात आप गए और गुजरात जिसे कहा जाता है कि मोदी का स्टेट है, तो वहाँ क्या कुछ अलग दिखा या ये, आ, क्या सब आपने देखा?
जी। नहीं, मैं, मुझे तो बहुत हैरानी हुई कि गुजरात जैसी जगह में, गुजरात में मैं दोनों ही जगह गई, अहमदाबाद और गांधीनगर, और वहाँ पे काफ़ी मिक्स जनता से बात भी हमने की, वाल्मीकि बस्ती में भी गए, बाकी और यूनिवर्सिटीज़ में भी गए जहाँ पे बातचीत की।
जी।
वहाँ जो मोदी के बारे में एक जो पूरा पाखंड विकसित है, जो वो उनका कहना है कि आप तो आज देख रहे हो, हमें तो पता ही था कि बालाकोट होगा, हमें तो पता ही था कि ये देश के नाम पर वोट मांगेंगे, क्योंकि गुजरात में ये सब कर चुके हैं। और वहां तो खुलेआम बोल रहे हैं कि वो अंत में आपको अभिभूत मेस्मराइज करने के लिए सी प्लेन पर भी आ सकते हैं, तो यहाँ पर अभी कुछ भी हो सकता है। यानी कि गुजरात में सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि वहां पर जो विपक्ष है, रग रग से वाकिफ है।
मतलब गुजराती उनके रग रग से वाकिफ हैं।
और गुजरात में दूसरी दिक्कत उनको जो दुख था कि जिस तरह से Congress को खेलना चाहिए था, Congress को फोरफ्रंट पे आके करना चाहिए था, वह वो नहीं कर पा रही, लोगों में आक्रोश है। और गुजरात में जिस तरह से उन्होंने खुल के बोला कि भाई हम वाल्मीकि बस्ती में आप देखिए NewsClick में ही वो रिपोर्ट है जिसमें वो महिला कह रही है कि हम वोट तो डालते हैं इस पर, निकलता खिलता ये है।
जी। जी।
तो ये सारे जो एक डर उनके लोकतंत्र से प्रयोग में रहे हैं और जिसको लेके वो काफी आशंकित हैं कि मोदी अंत में क्या करेंगे, हो सकता है प्रेस्टीज के नाम पर वोट मांगे, लेकिन यंग जेंट्री सवाल कर रही है और दोनों ही तरफ से, ऐसा नहीं है कि एक ही तरफ है,
जी। मतलब जो यूपी में युवाओं के बीच खदबदाहट है या दिल्ली में है, वही आप गुजरात में भी देख रहे हैं।
वही गुजरात में देख रहे हैं और उड़ीसा में भी वही आपको दिखाई देगा। मजेदार बात है कि उड़ीसा में भी ऐसा नहीं कि भाजपा नहीं खेल रही, भाजपा पूरी कोशिश कर रही है, संबित पात्रा को उतार रखा है और उसको लेके इतने मजाक हैं।
जी। जी। जी।
मतलब पहली बात है कि विधानसभा भी है और वहां पर भाजपा को लेकर, मोदी को लेकर, पांडा को लेकर जिस तरह से मजाक सोशल नेटवर्क्स में चल रहे हैं और खास तौर से दलित समुदाय जो क्वेश्चन कर रहा है कि संविधान बदल देंगे, ये बहुत एक मुझे बड़ी बात लगी कि सबके दिमाग में जो पढ़ा लिखा सेक्शन है, जो यूनिवर्सिटी जाता है, बाकी जगह जाता है, वो एक सवाल ये जरूर पूछता है आपसे कि ये आएंगे तो हमारे को तो पूरा ही खत्म कर देंगे, अभी इन्होंने रोस्टर खत्म कर दिया सब।
जी, उड़ीसा में तो विधानसभा भी है। हम्म। जी। जी। जी, संविधान बदलने का बयान भी दिया है इनके एक लीडर ने महाराष्ट्र में। जी।
तो इसको लेकर जो मार्जिनलाइज सेक्टर है, वो जो तबके हैं उनके अंदर आशंका बहुत ज़्यादा है, आदिवासियों में आशंका बहुत ज़्यादा है, चाहे वो किसी भी इलाके का आप उठा के देखें, उनको डर लगता है कि अभी तक के जो हमारे हमें अधिकार मिले हुए हैं।
जी।
लेकिन दिक्कत सबसे बड़ी है कि मोदी का जो प्रचार तंत्र है, जो भाजपा का जो प्रचार तंत्र है और जो धन तंत्र है, जो श्रीनगर में भी दिखाई देता है कि श्रीनगर में भी अगर आपको बड़े बड़े होर्डिंग्स पहली बार आ, मोदी के और हिम्मत के दिखाई देते हैं कि हिम्मत है तो मोदी को वोट दीजिए, और गंदरबल में हमको दिखाई दिया इस तरह का प्रचार।
जी। जी।
तो लोगों को डर यह है कि जिस तरह से ये पैसा फेंक रहे हैं, जिस तरह से दूसरे कैंडिडेट्स को खड़ा कर रहे हैं वोट काटने के लिए, ये पूरे देश भर में है।
तो ये एक ट्रेंड हमें दिखाई देता है कि मोदी की वेव नहीं है। सबसे पहली बात तो मुझे लगता है इस पे आप भी सहमत होंगे,
हाँ, इस चुनाव में कोई लहर नहीं है।
कोई
लहर नहीं है।
जी।
पूरी कोशिश इन्होंने की, पूरी कोशिश इन्होंने की पुलवामा पे, पुलवामा के बाद अब ये लेकर आए प्रज्ञा ठाकुर और शहीद और राम मंदिर और हिंदुइज्म पूरा।
लहर नहीं, किसी की कोई लहर नहीं है।
मतलब प्रज्ञा ठाकुर को लाना या पुलवामा को लाना ही इस बात का तस्दीक करता है कि वो सारे मुद्दे फेल हो गए और वो आ, मुश्किल में है।
एग्जैक्टली
हाँ, लेकिन जो हिंदू हिंदू सेंटिमेंट के साथ, मतलब हिंदू वर्सेस मुसलमान करने की जो पूरी कोशिश है, और इसमें यंग जेंट्री के भीतर एक ये कि नफरत और एक जो आप कह रहे हैं कि एक बिल्कुल मैचोइज्म,
आ,
हम्म
क्योंकि मोदी सरकार पिछले पांच साल में एक मैचोइज्म, मर्दवादी, बहुत ही
एग्जैक्टली हम्म
पूरा जी, पूरा यही डिस्कोर्स जी।
पेट्रियार्कल स्ट्रक्चर में उसने लोगों को उतारा है कि हमें ठोक देना है, हमें मार देना है। ये एक नीचे तक उन्होंने पहुंचाया है कि अगर जिंदा रहना है तो मार देना है, ठोक देना है।
मतलब परमाणु बम को लेकर भी इस तरह से गैर जिम्मेदाराना बयान अब आ रहे हैं कि <laughs> कभी किसी जी जी कि एटम हमने कोई दिवाली के लिए नहीं रखा।
मतलब मुझे लगता नहीं भारत भारत के इतिहास में किसी ने इस तरह का मजाक किया होगा, दिवाली के लिए रखा, तो उससे ऐसा भी लगता है कि बहुत डेस्पिरेशन है।
तारिक, जैसे यूपी हुआ और गुजरात की बात हुई, अब राजस्थान में आ, सरकार पलट गई है राज्य स्तर पर, Congress वापस आ गई है, तो इन कुछ महीनों में Congress से भी कुछ शिकायतें और कुछ उम्मीदें रही होंगी, और अब ये केंद्र सरकार का ये चुनाव यहाँ लोकसभा का चुनाव है, तो वहाँ आप किस तरह का माहौल आप देख रहे हैं?
देखिए, राजस्थान बड़ा क्लियर कट है। उस पर हम आने से पहले एक और चीज़ बता दें कि अभी भाषा बोली थी मार्क्सिज्म की बात, पोलराइजेशन की पूरी पॉलिटिक्स की जा रही है, डिस्परेशन साफ है, प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं और किस तरह की लैंग्वेज का इस्तेमाल है, डिस्परेशन बिल्कुल साफ है, आ, वो दिख रहा है, उस पर कोई और ज़्यादा कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी।
लेकिन वही जेंट्री, वही यूथ जेंट्री जिसको पोलराइज करने की कोशिश की जा रही, वहीं से ये भी आवाज़ निकल रही है कि हिंदुत्व और मतलब आप इलेक्शन को रिलीजन पे पोलराइज करके ही क्या कर लेंगे, आप हिंदुत्व के नाम पे पॉलिटिक्स करेंगे, ultimate end end of the day में हमारे पॉकेट में कितना, ऐसी भी वाइट्स हैं हमारे पास, ऐसे लोग मिले हैं यंग लड़के कि हमारा फ्यूचर क्या है, हमारा फ्यूचर हिंदुत्व नहीं है, हमारा फ्यूचर इस्लाम नहीं है, हमारा फ्यूचर हमारी जॉब है, नौकरी है, स्टेटस है, पैसा है, यही चीज़ है।
जी। बेशक।
अब आए राजस्थान की बात, राजस्थान में बड़ा क्लियर कट है, वहां पे जो Congress की अपनी इनफाइटिंग है क्लियरली विजिबल है, Congress जो भी बोल ले क्लियरली विजिबल है, वो सीट डिस्ट्रीब्यूशन हो तो वो लग ही नहीं रहा है कि इलेक्शन ब्रीडिंग ग्राउंड है उनके लिए, इतने इश्यूज हैं कि वो इश्यूज को लेके चले जाएं, उनको वोट मिलना ही मिलना है।
जी।
वो अपने स्टार प्रचारक को वहां पे उतारें, एग्रेसिवली कैंपेन करें, देखिए हवा कैसे बदलती है। लेकिन अशोक गहलोत का अपना ग्रुप है, सचिन पायलट का अपना ग्रुप है। आप लार्जली चले जाएं राजस्थान में, अशोक गहलोत के कैंडिडेचर के बारे में बात करें, हम आपको बड़े जिम्मेदारी के साथ कह सकते हैं कि आपको बहुत कम एंटी गहलोत वॉइस मिलेगी।
बेशक।
मैंने अजमेर में आ, मैं मैं यूथ से बात कर रहा था, सुबह का वक्त था, वो बोल रहा है कि केंद्र में मोदी, लेकिन एक ज़माना था वसुंधरा के टाइम में कि कि वहाँ पे एक कहावत है कि शाम के बाद राजस्थान में सरकार नहीं होती है, आ, लेकिन वो चीज़ अब नहीं है, वो चीज़ देखने को नहीं मिल रही है। सत्ता परिवर्तन, गहलोत सरकार आई, कानून अपना काम कर रहा है, यानी आपको सनसेट के बाद भी गवर्नमेंट है वो दिखता है।
काम कर रहा है,
लेकिन सेंटर में अगेन वही सेंटिमेंट है कि मोदी राष्ट्र के लिए अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि उसको उनके पास वो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है। एक बार उन्होंने विकास को भेजा, इस बार जो हाइपर Nationalism हाइपर Nationalism, हालांकि प्राइम मिनिस्टर को इस वर्ड हाइपर Nationalism से भी प्रॉब्लम है, अभी उन्होंने एक उसमें बोला भी है कि ये देश का अपमान है।
वो देश को बेच रहे हैं। हम्म।
तो चलिए, ये जो वर्ड हाइपर Nationalism को भी बेच रहे हैं और बहुत सक्सेसफुली वो बेच रहे हैं। राजस्थान में अभी जो पहले चरण में जो चुनाव होगा वो साउदर्न बेल्ट में होगा, सारा का सारा ट्राइबल बेल्ट है, कोई इश्यूज की कमी नहीं है।
जी।
मैं ऐसे ऐसे गांव में गया हूं जहां सड़कें नहीं हैं और वो गांव वो गांव स्मार्ट सिटीज के गांव हैं, उदयपुर के वो गांव हैं, पीने का पानी नहीं है, बेसिक नीड। हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, हम वेंचर कैपिटल की बात करते हैं, हम न्यूक्लियर पावर होने की बात करते हैं, हम रफेल का सौदा कर रहे हैं, लेकिन हमारी जो जनता है ना, जो मार्जिनलाइज सेक्शन, जो जो आप हायरार्की है सोसाइटी की, उसमें जो सबसे निचले पायदान पे हैं, आप उनसे जाके मिलिए।
जी।
मोदी जी को और उनकी पार्टी के लोगों को उनसे मिलना चाहिए, Congress के लोगों को मिलना चाहिए। पीने का पानी नहीं है, बेसिक नीड, ये तो हालत है और मौत हो रही है।
तो भारत की हकीकत यही है और इसी वजह से जो जनता में परेश-, गुस्सा भी होता है वो इसी वजह से होता है कि जब जब चुनाव आते हैं उससे पहले कुछ घोषणा पत्र में उन्हें इन्हीं समस्याओं के हल के लिए वादे किए जाते हैं और फिर कुछ बातें कुछ और की जाने लगती हैं। तो मैं, अ, समय भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो मैं, अ, ये पूछना चाहूँगा भाषा से कि जैसे यूपी, बिहार, राजस्थान, पंजाब, क्या जम्मू कश्मीर में कुछ अलग, अ, आप देख रहे हैं, क्या है, ज़रा सा उसके बारे में बताइए।
देखिए, जम्मू कश्मीर और ख़ास तौर से अगर हम कश्मीर वादी की बात करें, कश्मीर वादी की ही बात करना यहाँ मुनासिब है क्योंकि मैं वहीं गई थी, दो जगह श्रीनगर और गंदरबल, और पूरा जो रास्ता था उसमें।
जी।
कश्मीर में जो पॉलिटिकल प्रोसेस है उससे लोग काफ़ी दूर जा चुके हैं और ये लंबी प्रक्रिया है, इसका एक लंबा इतिहास है।
बेशक।
लेकिन पहली बार मुझे ऐसा लगा कि वो इतने ज़्यादा परेशान और गुस्से में मोदी सरकार के लिए थे। उन्होंने खुल के बोला कि मोदी सरकार ने, इससे पहले की सरकारों ने भी उनके साथ कभी इंसाफ नहीं किया, चाहे वो परवीना अहंगार हों जो लंबे समय से डिस्प्लेस्ड और डिसअपियर्ड लोगों के मुद्दे पे काम कर रही हैं, जो बच्चे और जो मर्द गायब हुए हैं जिनकी तादाद हज़ारों में है।
जी। जी।
चाहे परवीना अहंगार हों, चाहे जो नौजवान जो भारत आकर यहाँ पढ़ने के बाद वापस श्रीनगर वापस गया है, इन सबके दिमाग में ये बैठा हुआ है कि भारत जिस तरह का होता जा रहा है उसमें कश्मीर को एक वो दुश्मन की तरह घोषित करके बाकी भारत को एकजुट कर रहे हैं। और उन्हें इस बात से बहुत तकलीफ है कि जिस तरह से 370 या 35 ए रखा भाजपा ने अपने मैनिफेस्टो में, और कश्मीर को लगातार जो छला है, मतलब खुल के वहां लोग बोल रहे हैं कि इस जन्नत को उन्होंने जहन्नुम में बना दिया।
ए जी, आपने अपने प्रोग्राम में भी कहा।
और ख़ास तौर से जब हम वातल समाज में गए, वातल समाज कश्मीर का दलित समाज है जो साफ सफाई का काम करता है, वो धर्म से मुसलमान है लेकिन वो वातल समाज ही कहा जाता है उनको, जो साफ सफाई का काम करते हैं।
अच्छा।
और उनसे मिलने के लिए जब हम गंदरबल में गए, जो एक पूरी बस्ती है वहाँ पर, वहाँ देखिए कि मोदी के जितने जुमले हैं, चाहे वो जनधन योजना हो, चाहे वो गैस सिलेंडर की बात हो, चाहे वो टॉयलेट की बात हो, सारे जुमले पहुंचे हुए हैं। और वो सारे जुमलों पर ही हमसे सवाल करते हैं कि ना हमें सिलेंडर मिला, ना हमें गैस का टॉयलेट मिला, ना हमें टॉयलेट मिला, ना हमें गैस मिली, और हमने जनधन योजना के तहत जो खाता खुलवाया उसमें भी हमारे साथ नाइंसाफी हुई, कोई पैसा नहीं आया। तो मोदी की जो खासियत है कि अभी तक कश्मीर में जो उसके जुमले नहीं पहुंचते थे वो जुमले पहुंचे हुए हैं। लोग वोट नहीं देना चाहते क्योंकि उनको लगता है कि ये जो पूरा चुनावी प्रोसेस है ये इलेक्टेड नहीं है, ये मैन्युफैक्चर्ड है। इसे लेकर आप देखिए कि श्रीनगर में जो चुनाव हुआ वहां पे भी वोटिंग कम हुई, हालांकि पहले की तुलना में थोड़ी ज्यादा हुई, क्योंकि एक खौफ ये भी है कि मोदी दोबारा आ गया तो कश्मीर का कोई पुरसा हाल नहीं, कोई सुनवाई नहीं है। और वहां पुलवामा को लेकर या बालाकोट को लेकर जिस तरह के सवाल लोगों ने पूछे हैं, और उससे भी बड़ा मसला उनके दिमाग में है कि जिस तरह से हाईवे बंद किया गया, जिसे नेशनल मीडिया ने पूरी की पूरी तरह से ब्लैकआउट किया गया।
जी। ब्लैकआउट किया।
उनका कहना है कश्मीरियों की कमर तोड़ने के लिए मोदी सरकार ने ये किया है, वरना कोई इसका कारण नहीं है कि इस तरह से इसे बंद किया जाता। तो ये जो एलिनिएशन है, ये एलिनिएशन एक बड़ा है इंडियन पॉलिटिक्स के बारे में वो कंसर्न है, वो चिंतित हैं। और खासतौर से पीडीपी के खिलाफ जो माहौल है, लोगों को लगता है पीडीपी ने मोदी सरकार के साथ समझौता करके कश्मीर के जितने हित थे उससे समझौता कर लिया।
जी।
तो ये एक बहुत गहरा जख्म उनके दिमाग में है। पैलेट जिस तरह से चलाई गई, इतने मासूम बच्चों की जिंदगियों के साथ जो खिलवाड़ हुआ, वो जख्म इतने ताज़ा है कि किसी भी कश्मीरी से आप बात करिए तो वो पूरे के पूरे रिसने लग जाते हैं। तो वहां पर एक खौफ ये उनके दिमाग में है कि अगर ये हुकूमत वापस आ गई तो कश्मीर में जो एक अमन का प्रोसेस वो चाहते हैं, दिल से चाहते हैं, कश्मीर का यूथ दिल से चाहता है कि वो आके यहाँ पढ़े, आके यहाँ पर आईएएस ऑफिसर बने, नौकरियों में जाए, क्योंकि उसे अपना फ्यूचर चाहिए।
जी। जी, वो तभी पढ़ने भी आता है। जी।
वो उस ट्रेडिशनल फॉर्मेट में नहीं सोच रहा जैसे 10 साल पहले का कश्मीर सोच रहा था। आज का जो कश्मीरी है वो चाहता है कि इंटरेक्शन बढ़े। बिजनेस कहाँ से आएगा? टूरिस्ट से बात करिए, जो वहाँ पे डल झील में लोग नाव चलाते हैं, शिकारा चलाते हैं, उनके लिए तो टूरिस्ट ज़रूरी है, उनके लिए तो रोजी रोटी का सवाल है।
बहुत संकट। जी।
अगर भारत से भारत के बाकी हिस्से से लोग नहीं जा रहे हैं तो उनके लिए तो जिंदा रहना मुश्किल है। तो ये जो सारे सवाल हैं उनको वो खुल के बोल रहे हैं और उनको ये लग रहा है कि हुकूमत बदलनी बहुत ज़रूरी है।
तो कुल मिलाकर यूपी दिल्ली से लेकर और या कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक सवाल एक ही है, रोज़गार, बिजली, पानी, सड़क, यही जो बुनियादी समस्याएं हैं।
और कॉन्स्टिट्यूशन भी, कि हमारा संविधान भी बचा रहना चाहिए।
और है ना, संविधान बचे, सांप्रदायिक एकता रहे, पूरा एक भाईचारा कायम रहे और ये देश और मजबूत बने। तो कुल मिलाकर यही सवाल है। लेकिन ये एक हैरत और दुख की बात है कि जब भी अब जब चुनाव अपने चरम पर आ रहा है तो ये सब मुद्दे पीछे छोड़कर दूसरी बातें की जा रही हैं। तो हम तो राजनेताओं से यही कहेंगे कि तुम आसमां की बुलंदी से जल्द लौट आना, हमें ज़मीं के मसाइल पे बात करनी है। शुक्रिया, देखते रहिए NewsClick.